इस वीडियो में हम लोग प्रैक्टिस करेंगे एरे के कुछ क्वेश्चंस को। हम लोग देखेंगे कि किस तरह से Arrays को मैनिपुलेट किया जा सकता है। कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस की सहायता से हम लोग इस प्रैक्टिस सेट पे एरे से रिलेटेड सारे प्रैक्टिस क्वेश्चंस कवर करेंगे। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में and let's get started. So guys, अब टाइम आ चुका है चैप्टर नंबर फाइव के प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करने का। तो मैं यहाँ पर करूँगा क्या कि एक नई Repl बनाऊंगा नोड जेएस का यूज़ करके, और यहाँ पर मैं लिखूंगा twenty one underscore chapter five underscore P S और मेरी Repl बन जाएगी। ओके, सो मेरी Repl बन चुकी है और यहाँ पर अब हम क्या करेंगे कि आ, अपने JavaScript लिखेंगे। और यहाँ पर पहला क्वेश्चन जो कि है, ये क्या हो गया, मेरा माउस काम करना बंद कर गया भाई, मुझे हर्ट हो रहा है बिग बॉस, बिग बॉस मुझे हर्ट हो रहा है बिग बॉस।
मुझे हर्ट नहीं, मुझे हर्ट हो रहा है बिग बॉस, बिग बॉस मुझे हर्ट हो रहा है, हर्ट हो रहा है मुझे, हर्ट हो रहा है, हर्ट हो रहा है। Don't touch me, don't touch me.
यार पता नहीं मेरा माउस क्यों नहीं काम कर रहा है, मैं देखता हूँ। लैपटॉप का माउस तो काम कर रहा है। तो यार बात सिंपल सी ये है कि मैं एक यूएसबी हब यूज़ करता हूँ और उसमें मैंने बहुत सारे पोर्ट्स यूज़ में ले रखे हैं, तो शायद जितनी पावर निकल रही है एक यूएसबी पोर्ट में से वो उतनी डिस्ट्रीब्यूट नहीं हो पा रही है। Anyways this is a story for another day, but अभी हम लोग चैप्टर फाइव के प्रैक्टिस क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। पहला क्वेश्चन कहता है कि एक एरे ऑफ नंबर्स बनाओ और यूज़र से इनपुट लो और from the user to add numbers to this array. तो और, और जो इनपुट यूज़र दे रहा है उसको इस एरे के अंदर ऐड करो। तो बेसिकली मुझे दिख रहा है यहाँ पर कि ये क्वेश्चन मुझसे कह रहा है कि भाई डॉट पुश मेथड को यूज़ करो। तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा चैप्टर फाइव प्रैक्टिस सेट, ठीक है, और यहाँ पर मैं लिख दूंगा क्वेश्चन वन, प्रैक्टिस प्रॉब्लम वन। और यहाँ पर सिंपली मैं क्या करूँगा कि create an array of numbers. तो सबसे पहले मैं लिखूँगा let A R R is equal to one two three four five six और एटी थ्री, ठीक है। और ये करने के बाद मैं क्या करूँगा, यहाँ पर लिखूँगा let A is equal to prompt. अच्छा, एक बात यहाँ पर प्रॉम्प्ट के बारे में बताना चाहता हूँ, एंटर अ नंबर, ठीक है। प्रॉम्प्ट के बारे में एक बात बताना चाहता हूँ कि प्रॉम्प्ट नहीं चलेगा अगर आप लोगों ने यूज़ किया हुआ है अपना नोड जेएस और वी एस कोड। उसका रीज़न ये है कि जो प्रॉम्प्ट है वो एज अ पैकेज इंस्टॉल हो जाता है Replit में, और अगर आप लोग ब्राउज़र में यूज़ कर रहे हो प्रॉम्प्ट तो कुछ इस तरह से होता है। मैं आपको यहीं पर दिखाता हूँ, मैं इनफैक्ट आप लोग को एक नई टैब खोल कर ही दिखाता हूँ। अल्टीमेट JavaScript कोर्स को खोल लेते हैं जब तक, ताकि लोगों को याद दिला सकें कि इसको एक्सेस भी करना है, ठीक है। प्रॉम्प्ट अगर मैंने लिखा hey what is your age, enter मारा, तो यहाँ पर देखो इस तरह से प्रॉम्प्ट आता है JavaScript में, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा कि मैंने ये लिखा a is equal to prompt enter a number. अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, लिखूंगा a is equal to number dot parseInt. मैंने आप लोग को बताया था कि जो ए होती है वो स्ट्रिंग होती है, ठीक है। तो मैं कहूँगा नंबर डॉट पार्सेंट ए, ठीक है। और मैं क्या लिखूँगा, A R dot push A.
और अभी मैं यहाँ पर देखो जैसे ही इसको रन करूँगा और 45 जैसे मैंने एंटर किया, और मैं डेफिनेटली कंसोल डॉट लॉग ये भी करूँगा ताकि मुझे पता चले कि एक्चुअल में ए आर आर में पुश हो गया है मेरा नंबर ए। तो यहाँ पर आप देखो मैंने यहाँ पर मान लो 45 एंटर किया, तो आप यहाँ पर देखो one two three four five and में 45 ऐड हो गया, ठीक है। तो सिंपल सा क्वेश्चन था, एक नंबर को ऐड करना था एरे के अंत में, वो हमने किया। अगले क्वेश्चन की बात करूँ तो keep adding numbers to the array in one, यानी कि ये जो एरे क्वेश्चन नंबर वन में था इसमें आप नंबर्स ऐड करते जाओ until zero is added to the array, यानी कि जब तक जीरो को ऐड नहीं किया जाता है तब तक आप नंबर्स ऐड करते रहो, ठीक है। तो यहाँ पर सिंपली हम लोग क्या करेंगे कि प्रैक्टिस प्रॉब्लम टू कर देंगे सबसे पहले तो, और मैं इसको कॉपी भी करूँगा और कमेंट भी करूँगा, ठीक है। और क्यों करूँगा आपको बताता हूँ। ये प्रैक्टिस प्रॉब्लम वन सॉल्व हो गई, ठीक है। अब प्रैक्टिस प्रॉब्लम टू के लिए मैं क्या करूँगा, एक वाइल लूप लगाऊंगा और a is not equal to zero, while a is not equal to zero do what, do this, ठीक है। और रादर इसमें हम do while loop का इस्तेमाल करते हैं। डू लिखूंगा और यहाँ पर do while loop बड़े मस्त इस्तेमाल होगा। मैं पहले सोच रहा था वाइल लूप इस्तेमाल करूँ, लेकिन do while loop इस क्वेश्चन में चार चांद ला देगा, ठीक है। तो इसको मैं क्या करूँगा, मैंने यहाँ पर इसको कॉपी किया है, इसको मैं कुछ ऐसे करूँगा। अब आप देखो यहाँ पर मैं इसको सेव करूँगा तो ये फॉर्मेट हो जाएगा। और सबसे पहले एक एरे हमारे पास है, गिवन है, ठीक है। A is equal to prompt enter number बोला मैंने, ठीक है। और नंबर आ गया ए के अंदर, एरे के अंदर पुश हो गया ए, ठीक है। अब क्या होगा कि अगर ए ज़ीरो के बराबर हुआ तो ये लूप खुद ब खुद ब्रेक हो जाएगा। एंड फाइनली मैं क्या करूँगा, कैंसिल करता हूँ। ये क्या हो गया, कैंसिल कैंसिल, बिग बॉस मुझे हर्ट हो रहा है, क्या हो रहा है, you have unsaved changes, okay. अरे ये क्या हुआ यार, बिग बॉस मुझे हर्ट हो रहा है
हर्ट हो रहा है मुझे हर्ट हो रहा है हर्ट हो रहा है।
यार, ये क्या हो रहा है यार। रिलोड करते हैं पेज को, नेट चला गया क्या मेरा, प्लीज़ वहीं से आ जाना, thank God वहीं से आ गया, ठीक है। तो यही बात है यार, Replit की यही चीज़ अच्छी लगती है यार। आपको कंप्यूटर क्रैश होता है अगर तो शायद आप लोग को इतना हर्ट ना हो जितना आप लोग को हर्ट होगा अगर आपकी Replit क्रैश हो जाती है, क्योंकि Replit आपके सारे कोड को देखो प्रिजर्व करके रख रहा है यहाँ पर, ठीक है। रन करता हूँ इसको और ये मुझसे पूछेगा एंटर नंबर। रन किया मैंने और यहाँ पर क्या हो रहा है यार, ये काम करता हूँ यार, इसको एक नई टैब में खोलता हूँ। मेरा कंप्यूटर तो ऐसे पंखे घुमा रहा है, देखो आवाज़ आ रही होगी जैसे पता नहीं ड्रोन बन के उड़ जाएगा अभी के अभी। इसको लीव करते हैं और यहाँ से दोबारा इसको रन करते हैं। हाँ, enter number three, A is not defined, what kind of joke is that, what kind of joke is that. Okay, so मैं यहाँ पर लेट ए लिखता हूँ सबसे पहले और यहाँ से लेट ए हटाता हूँ। बेसिकली क्या है ना कि इस ब्लॉक के अंदर ही स्कोप है ए का, तो यहाँ पर चेक कर रहे हैं तो A is not defined error आ रहा है क्योंकि हमने लेट यूज़ किया हुआ है, ठीक है। वैर हम यूज़ करते नहीं है, ठीक है, अच्छे बच्चे हैं हम। रन करो, नंबर एंटर किया मैंने थ्री, फिर किया सेवन, फिर किया एट, फिर किया नाइन, फिर किया टेन, फिर किया इलेवन, फिर किया ट्वेल्व, फिर किया थर्टीन, सॉरी थर्टीन, ठीक है, और फिर किया ज़ीरो, और फाइनली जैसे ही मैंने ज़ीरो एंटर किया ये मेरा लूप चलना बंद हो गया। And that was a classical example of using while loops with arrays, ठीक है। Question number two is also solve. Let's move to question number three. Filter for numbers divisible by ten from a given array. एक एरे आपको दिया हुआ है, फिल्टर का इस्तेमाल करना है। कौन से फिल्टर का? वो घर में जो फिल्टर होता है वो नहीं, आपको यहाँ पर यूज़ करना है फिल्टर फंक्शन का, ठीक है। तो एक काम करेंगे, as a certified copy paster मैं ऊपर से कॉपी करके ला रहा हूँ इसको, प्रैक्टिस प्रॉब्लम थ्री, और यहाँ पर let A R R is equal to एक, एक, एक एरे भी कॉपी करेंगे यार, ठीक है। यहाँ से सिंपली कॉपी करूँगा और इसमें थोड़े बहुत नंबर्स को मैं डिविजिबल बना देता हूँ टेन से यार, अभी तक तो कोई भी डिविजिबल नहीं था टेन से, ठीक है। Six seventy is also divisible by ten, ठीक है। Let's now do something, A R R dot filter, filter को दूंगा मैं एक फंक्शन, और वो फंक्शन क्या होगा, वो फंक्शन सिंपली क्या करेगा, रिटर्न करेगा ए, और ये क्या है, या फिर एक्स, एक्स क्या है, उप्स, एक्स ये है इस फंक्शन का input, x percent ten equals to equals to zero, ठीक है। और यहाँ पर मैं लिख दूंगा let new is equal to, और यहाँ पर अच्छा न्यू एक कीवर्ड होता है JavaScript में, तो न्यू यूज़ नहीं कर सकते, एन यूज़ कर सकते हैं। और मैं यहाँ पर लिख दूंगा कंसोल डॉट लॉग एन, ठीक है। रन करेंगे और ये क्या हो गया, A R R is already declared, so comment out कर देंगे यार, ठीक है। रन करेंगे और जैसे रन करेंगे आप देखो तीस पचास छः सौ सत्तर आ गए, क्योंकि ये तीनों डिविजिबल थे। किससे? ये तीनों डिविजिबल थे हमारे टेन से, जो कि हमने यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। Easy peasy lemon squeezy, create an array of array of given numbers, sorry array of square of given numbers. Simple सा दिख रहा है यहाँ पर कि आपको करना क्या है, मैप यूज़ करना है, क्योंकि मैप रिटर्न करता है एरे। एक आपको एरे दिया हुआ है, उनका स्क्वायर करके आपको नंबर्स रिटर्न कराने हैं, ठीक है। प्रैक्टिस प्रॉब्लम थ्री को ही मैं यहाँ पर ऑल्ट शिफ्ट डाउन की दबाऊंगा ताकि ये रेप्लिकेट हो जाए। और as a certified copy paster मैं यहाँ पर क्या करूँगा, यहाँ पर एरे डॉट मैप का इस्तेमाल करूँगा और मैं यहाँ पर लिख दूंगा रिटर्न एक्स इंटू एक्स, ठीक है। और यहाँ पर जब मैं एन को प्रिंट करूँगा तो इन सारे नंबर्स के स्क्वायर प्रिंट हो जाएंगे। कह रहा है A R R is already declare, क्या मैंने इसको कमेंट आउट नहीं किया? अब कर दिया तो अभी चल जाएगा। ये जीरो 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 क्यों आ रहा है? मैंने एक्स ओ परसेंट कर दिया, मैंने मल्टीप्लाई करना था यार, मल्टीप्लाई करना था यार। वन फोर नौ सौ सोलह पच्चीस सौ छत्तीस उनचास छः हज़ार आठ सौ नवासी चार लाख अड़तालीस हज़ार नौ सौ, ठीक है। हाँ तो छः सौ सत्तर का स्क्वायर क्या होता है, चार लाख अड़तालीस हज़ार नौ सौ, ठीक है। याद कर लेना, ये चिट बना के ले जाना एग्जाम में, याद कर लेना कहीं यूपीएससी के एग्जाम में ना आ जाए।
अब यहाँ पर क्या करेंगे कि अगले क्वेश्चन को देखेंगे, reduce to calculate factorial of a given number from an array of first and natural numbers. एक एरे दिया हुआ है फर्स्ट एंड नेचुरल नंबर्स का और आपको रिड्यूस फंक्शन का इस्तेमाल करके फैक्टोरियल कैलकुलेट करना है। तो सिंपल है यार कि ए आर आर इस केस में क्या हो जाएगा, मैं यहाँ पर ज़रा इसको रेप्लिकेट कर लूँ, पहले कॉपी करता हूँ, इसको कमेंट करता हूँ और नीचे पेस्ट करता हूँ, बिल्कुल ही एक अच्छे सर्टिफाइड कॉपी पेस्टर की तरह। अब क्या करूँगा मैं, यहाँ पर मेरे पास वन टू थ्री फोर करके एक एरे दिया हुआ है, ठीक है, one two three four five six seven eight, ठीक है। मुझे करना क्या है कि इन सबको मल्टीप्लाई करना है और उसके लिए मैं क्या यूज़ करूँगा, रिड्यूस, ठीक है। और रिड्यूस क्या करता है, रिड्यूस क्या करता है, अगर मुझे देखना है रिड्यूस क्या करता है, एक फंक्शन लेगा, ठीक है, और क्या करेगा वो फंक्शन, वो फंक्शन दो नंबर्स लेगा, एक्स वन एक्स टू, ठीक है। और मैं क्या करूँगा, x one multiply by x two को रिटर्न कर दूंगा। मैं ये चीज़ अभी तीन नंबर्स के लिए करके देखूंगा, ये चेक करने के लिए कि ये काम भी कर रही है मेथड की नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर सिंपली क्या होगा, three multiply by two multiply by one return हो जाएगा। वन और टू का करेगा पहले ये टू होगा, फिर टू, फिर टू और थ्री का करेगा सिक्स होगा। अगर मैं फोर भी लगा दूंगा यहाँ पर, पहले इन दो का करेगा, जो रिजल्ट आएगा उसके साथ इसका करेगा, जो रिजल्ट आएगा उसके साथ इसका करेगा। तो वन और टू का रिजल्ट क्या आएगा, टू आएगा, टू का थ्री के साथ करेगा सिक्स आएगा, सिक्स का फोर के साथ करेगा ट्वेंटी फोर आएगा, ठीक है। तो इस तरह से सिंपल हो जाएगा, ठीक है। तो कंसोल डॉट लॉग एन यहाँ पर प्रिंट हो जाएगा। अब आप देखो 24 प्रिंट हो गया। अगर मैंने यहाँ पर 5 डाल दिया तो 24 मल्टीप्लाई बाय 5 जो कि 120 होता है वो प्रिंट हो जाएगा। आप लोग यहाँ पर अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, ठीक है। So that was about chapter five practice set. अब अगला जो वीडियो है वो मैं चाहता हूँ कि कोई भी मिस ना करे और कोशिश करना कि आप अगले वीडियो को थोड़ा जल्दी देख लो, ठीक है। अगर आप लोग अभी देख रहे हो इस सीरीज़ को जब मैं अपलोड कर रहा हूँ, अगर आप लोग बाद में देख रहे हो लेटर जब ऑलमोस्ट हंड्रेड वीडियोस हो चुके हैं तब तब ये बात मैटर नहीं करेगी शायद, बट अगर आप अभी रिसेंटली देख रहे हो इसको तो थोड़ा जल्दी देखना, क्यों आप लोग को बहुत जल्दी पता चलेगा। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys, thank you so much guys for watching this video. Playlist को एक्सेस कर लेना, बुकमार्क कर लेना, सेव कर लेना, and I will see you next time.